हेलो एवरीवन, मैं हूं Dr Varun Sharma और आप देख रहे हैं आस्क Health Guru. मेरा एक वीडियो पित्त को कैसे हम दूर कर सकते हैं, शरीर की गर्मी को कैसे दूर कर सकते हैं, ऑलरेडी चैनल पे है और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आप लोगों का मिला है, बहुत सारे पेशेंट्स को बहुत फायदा हुआ है। और उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज मैं आपको बताने वाला हूं कि शरीर में बढ़ी हुई वात यानी कि वात दोष को कैसे कम कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। क्या आपको भी लंबे समय से या रिसेंटली आपकी स्किन ड्राई लगने लगी है? जैसे कि एड़ियों का बार-बार फट जाना, हाथों पैरों की स्किन रूखी और ड्राई हो जाना, और आपको गर्मियों के मौसम में और बरसात के मौसम में जब ह्यूमिडिटी होती है उस टाइम भी आपकी स्किन ड्राई हो रही है, जबकि नॉर्मल जो इंसान होते हैं उनकी स्किन ऑयली हो जाती है इस टाइम। और आपके जो होंठ हैं यानी कि लिप्स हैं वो भी फटे रहते हैं, उसमें क्रैक्स आते रहते हैं, पैरों की एड़ियां भी आपकी फटी रहती हैं और आपकी जो आईज हैं, आंखें हैं, उनमें भी आपको रूखापन महसूस होता है। और आपके जो हेयर्स हैं वो ड्राई, फ्रिजी और बहुत फ्रिजाइल हो गए हैं, टूटने लगे हैं और उनमें डैंड्रफ भी होने लगा है। और आपको बार-बार जो है कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज की शिकायत होने लगी है या फिर आपको बार-बार डायरिया होने लगता है। और इन सारे रीजंस की वजह से आपका जो वेट है वो भी कम होने लगा है, बिल्कुल पतले हो गए हैं आप। भूख आपको ठीक लगती है, खाना आप ठीक खाते हैं, पर खाना खाने के बावजूद भी आपका वेट कम होता जा रहा है। पूरे शरीर में आपको एक पेन, बॉडी पेन बना रहता है, जोड़ों में यानी कि जॉइंट्स में पेन बना रहता है, मस्कुलर क्रैम्प्स, और आपके शरीर में एक चुभन सी, एक दर्द बना रहता है। चलते चलते आप थोड़ा लड़खड़ाने लगते हैं और आपको ये लगता है कि वीकनेस आ गई है और पूरा शरीर ऐसे रूखा रूखा सूखा सूखा हो गया है आपका। और अक्सर आपके हाथ और पैर ठंडे रहते हैं, गर्मियों के मौसम में भी आपको ठंड लगती है, पंखा, एसी, कूलर बिल्कुल आपको बर्दाश्त नहीं है, पसंद नहीं है गर्मियों के मौसम में भी। तो समझ लीजिए आपकी वात प्रकोपित हो गई है। और आपके दिमाग में 24 घंटे थॉट्स बने रहते हैं, कुछ कुछ दिमाग में चलता रहता है, परेशान रहते हैं आप, 24 घंटे दिमाग में थॉट प्रोसेसिंग चलती रहती है। नींद आपको बहुत कम आती है, इंसोम्निया की शिकायत है और रातों रात जागते हैं आप, उससे और परेशान हो जाते हैं और सुबह सुबह बिल्कुल थकान और वीकनेस आपको महसूस होती है। तो ये सारे लक्षण अगर आपको मिल रहे हैं तो 100% आपकी वात प्रकोपित हो गई है, आपका वात दोष इम्बैलेंस हो गया है। तो इसके लिए क्या हम उपाय कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक और ध्यान से जरूर देखिएगा।
तो वात दोष को कम और शमन यानी कि खत्म करने का सबसे अच्छा और असरदार उपाय है स्नेहन। स्नेहन मतलब मॉइस्चराइज करना। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे आपकी स्किन ड्राई हो गई है, फेस ड्राई होता है, तो आप फटाफट से मॉइस्चराइजर लगा के उसको ठीक कर लेते हैं। ऐसे ही हमें शरीर को अंदर से स्नेह प्रोवाइड करना है, मॉइस्चराइज करना है। तो मॉइस्चराइज ऐसे नहीं कि मॉइस्चराइजर आपको पीना है, नहीं, स्नेहन करना है, स्नेहन। तो स्नेह में जो सबसे बेस्ट है वो है घृत। आयुर्वेद में चार तरीके के स्नेह बताए गए हैं, घृत, मज्जा, वसा और तेल। घृत मतलब गाय का घी, मज्जा यानी कि बोन मैरो, जो नॉन वेजिटेरियन है वो बोन मैरो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वसा यानी कि फैट, विसरल फैट, जो नॉन वेजिटेरियन है वो इसका यूज कर सकते हैं। और तेल, तेल यानी कि तिल का तेल। तो आयुर्वेद में ये चार बताए हैं स्नेह। सो जो इसमें सबसे बेस्ट है वो है घृत और तेल यानी कि तिल का तेल। कैसे यूज करना है आइए जान लेते हैं। तो सबसे पहला और सबसे इफेक्टिव उपाय है गाय के घी का इंटरनल यूज करना, यानी कि उसका पान करना। आपको लेना है 20 ml गाय का घी, गाय का घी 20 ml लेना प्योर, और सुबह खाली पेट आपको 20 ml गाय का घी पीना है। ऊपर से आपको पीना है गर्म पानी, या फिर आप ऊपर से पी सकते हैं गर्म दूध। तो ये आप 20 ml पीजिए घी और लगातार 15 दिन तक या 21 दिन तक इसका सेवन करना है। आपको तुरंत 3 से 4 दिन में ही इफेक्ट इसका दिखने लगेगा और आपकी समस्याएं कम होने लगेंगी। और जैसे जैसे घी आपको डाइजेस्ट होने लगेगा उसकी मात्रा बढ़ा भी सकते हैं, 20 से 30 M L, 40 M L, 50 M L. तो जैसे जैसे डाइजेशन होगा वैसे वैसे घी आप बढ़ा दीजिए। देखिए आपको इतना फायदा होगा कि आपकी ये सारी समस्याएं धीरे धीरे करके कम होने लगेंगी। दूसरा उपाय है अश्वगंधा। अश्वगंधा का आपको लेना है पाउडर, आधी चम्मच अश्वगंधा का पाउडर आपको लेना है गर्म दूध के साथ। सुबह नाश्ते के बाद आप ले सकते हैं और रात में खाना खाने के बाद आधी चम्मच अश्वगंधा का पाउडर दूध के साथ। और तीसरा उपाय है महाकल्याण घृत। महाकल्याण घृत आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा। आपको लेनी है इसकी दो चम्मच, दो चम्मच दूध में घोल के इसको आपको पीना है। रात में सोने से पहले आप इसका सेवन कीजिए, दो चम्मच महाकल्याण घृत रात में सोने से पहले। ये सारे प्रोसीजर यानी कि तीनों के तीनों स्टेप आपको लगातार 15 से 21 दिन तक फॉलो करने हैं और खुद ही आपको इफेक्ट देखने को मिलेगा। वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और इससे आपको कितना फ़ायदा हुआ वो भी आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिए एंड वीडियो को शेयर कीजिए and thanks for watching my video.